सब्सक्राइब कीजिए Mechanic Gyan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा YouTube चैनल Mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में कंक्रीट मिक्सचर और इसमें जो रियर इंजन लगा हुआ है वो है Kirloskar ha-494 का। दोस्तों दरअसल क्या हुआ था, इस इंजन का क्रैंकशाफ्ट टूट गया था। तो दोस्तों हमने कबाड़ खाने से एक इंजन परचेस करके लेके आया है Kirloskar ha-494 का। और दोस्तों हम इस इंजन को स्टार्ट करके देखने वाले थे, बट दोस्तों ये स्टार्ट बिल्कुल भी नहीं हुआ। तो दोस्तों इसका क्या है, पंप का गवर्नर फंस रहा था और इस वजह से दोस्तों हमें अब क्या करना होगा, जो पुराने इंजन में पंप नोजल है उसे खोलकर इस इंजन में लगाना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि इसका पंप का टाइमिंग क्या है, इसका इंजन का टाइमिंग क्या है और किस प्रकार से pump fitting होता है, सारा कुछ बताएंगे आज की इस वीडियो में। और इंजन को हम लास्ट में स्टार्ट करके भी दिखाएंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हम आ चुके हैं इंजन के पास और दोस्तों देख सकते हैं हमने इस इंजन का पंप नोजल खोल दिया है और ये रहा उसका पंप नोजल, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों हमें इंजन की टाइमिंग मिलाना होगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है सेकंड मार्क। दोस्तों इस सेकंड मार्क पे टाइपिट सेटिंग होता है, जो कि ये अभी इंजन टॉप पे रहता है और इस पे हमें पंप की टाइमिंग सेट करना है दोस्तों। बट अभी हम जो सेकंड मार्क है ये वाली, इस पे हम आपको दिखाते हैं पिस्टन टॉप में है या नहीं, ठीक है। तो चलिए हम चार नंबर सिलेंडर का जो रॉकर है उसे पुश करके देखते हैं टॉप में है या नहीं, पता चल जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी टॉप में है, मतलब दोस्तों आप अभी टाइपिट मिला सकते हैं इस पोजीशन पे है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें घुमाकर दूसरा जो मार्क है, मतलब फर्स्ट वाला जो मार्क है वो वाला मार्क हमें लाना होगा और इस पे हमें पंप को फिटिंग करना होगा। तो चलिए हम एक काम करते हैं, इसमें भी देख लेते हैं रॉकर को पुश करके कि पिस्टन नीचे डाउन में गया या नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना नीचे चला गया है पिस्टन, ये टीडीसी पे आ चुका है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, देख सकते हैं एक नंबर और दो नंबर रॉकर और सात नंबर रॉकर फ्री है और आठवां नंबर रॉकर हल्का जाम है, ठीक है। तो ये रहा इंजन का टाइमिंग। अब चलिए हम आपको बताते हैं पंप की टाइमिंग, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर। इस इंजन में दोस्तों पीछे साइड से एक नंबर सिलेंडर आता है, फिर दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, इस प्रकार से इस Kirloskar engine का हमने काफ़ी सारे वीडियो भी अपलोड किया है, उसमें भी बताया है कि Kirloskar air cooled engine H series का पीछे साइड से एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर आता है। तो चलिए अब हमें पंप की टाइमिंग मिलाना है। तो दोस्तों देख सकते हैं जो पीछे का जो प्लेंजर है, मतलब पीछे का फर्स्ट नंबर है ना। तो जैसे कि हमने देखा है इंजन में पीछे साइड से एक नंबर है, तो हमें पंप का जो है पीछे साइड का ही प्लेंजर को ही लेना पड़ेगा, मतलब पीछे का इसका एक नंबर आएगा इस पंप का, ठीक है। तो उसे हमें टॉप में लाना है, बॉडी लेवल पे, बॉडी लेवल से हल्का सा ऊपर रखना है और उसके बाद में इसको फिटिंग कर देना है। अब टाइमिंग कैसा मिलाते हैं, चलिए हम थोड़ा सा इस पंप को फिटिंग कर लेते हैं, एक नट को टाइट कर लेते हैं, उसके बाद में बताते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं आगे साइड में एक गियर रखा हुआ है, ठीक है, और ये हमने पंप को फिटिंग कर दिया है अभी। और देख सकते हैं ये सबसे पहले हम इस नट को टाइट कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा मतलब हल्का हल्का प्रेस कर लेते हैं दोनों नट को, ठीक है। और देख सकते हैं अभी हमारा जो प्लेंजर है पीछे का वो थोड़ा सा डाउन जा रहा है। अब चलिए गियर को फिटिंग कर लेते हैं और उसके बाद में देख सकते हैं गियर में तीन होल है तेरह नंबर बोल्ट का। तेरह नंबर के बोल्ट को हमें लगा लेना है और लगाने के बाद में दोस्तों हल्का हल्का उसे प्रेस कर लेना है, ठीक है। इतना प्रेस करना है कि जो बीच में जो बाईस नंबर का जो नट दिख रहा है, जो पंप का क्रैंकशाफ्ट, उसे हम घुमाए तो आसानी से घूम जाना चाहिए। तो देख सकते हैं, चलिए अब हम हल्का सा उस शाफ्ट को घुमाकर जो पीछे का प्लेंजर है उसे हल्का सा टॉप लेवल से ऊपर कर लेते हैं, मतलब हल्का सा टॉप लेवल से एडवांस कर लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं हल्का सा हमने अभी घुमाया है और देख सकते हैं ये बॉडी लेवल से हल्का ऊपर आ गया है, ठीक है। तो इस पोजीशन पे इसे पकड़ के रखना है पंप के क्रैंकशाफ्ट को और वो तीन बोल्ट को अच्छे से टाइट करना है। तो देख सकते हैं इस पोजीशन पे आप कभी भी Kirloskar H A four nine four engine का आप pump fitting करोगे तो कभी भी आपका फेल नहीं होगा, मतलब एक सेल्फ में इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमने एक बोल्ट को अभी हल्का सा टाइट कर दिया है। अब चलिए ये तीनों बोल्टों को अच्छे से हम टाइट कर लेते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल Mechanic Gyan को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले। इससे क्या होगा दोस्तों, मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन की तरफ आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों, अब इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, ये देख सकते हैं ऑयल पाइप, ऑयल पाइप को लगाना है। और हम क्या करेंगे, ये सारा कुछ लगाने के बाद में इस इंजन को हम इसी जगह पे स्टार्ट करके देखेंगे, उसके बाद ही हम ऊपर इसे चढ़ाएंगे। दोस्तों अगर आप एक मैकेनिक हैं और आपके पास ऐसे कई सारे टूल नहीं होते हैं जो कि मार्केट में ढूंढने से भी नहीं मिलते हैं, ऐसे TOP 10 टूलों का हमने इस वीडियो के नीचे लिंक दिया हुआ है। दोस्तों आप जाकर एक एक लिंक और चेक कर सकते हैं, अगर आपको पसंद आया तो उसे बाय भी कर सकते हैं। दोस्तों जो सारे टूल्स का हमने लिंक दिया है वो 4 स्टार से ऊपर की रेटिंग मिल चुकी है और काफ़ी सारे लोगों ने उसे लाइक किया है। ठीक है, तो चलिए देख सकते हैं हमने सारा कुछ कर लिया है और ये सारे पंप के जो चारों बोल्ट है इसे अच्छे से टाइट कर लेना है। जैसे कि हम अभी बाहर के दो बोल्ट को अच्छे से टाइट कर लेते हैं और अंदर भी इसके अलावा दो बोल्ट नट है उसे भी हमें टाइट कर लेना है। ठीक है, और इसके बाद दोस्तों हमने नोजल को भी ओपन किया था, नोजल भी हमने चेंज किया है। तो दोस्तों नोजल को भी हमें अच्छे से टाइट कर लेना है और ये देख सकते हैं ये पंप का प्लेंजर प्लेट, चलिए हम इसे भी अच्छे से टाइट कर लेते हैं और नोजल पाइप को भी हम अच्छे से टाइट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये सारा कुछ हम दोस्तों कंप्लीट कर लेते हैं और कंप्लीट करने के बाद दोस्तों हम आपको दिखाएंगे इस इंजन को स्टार्ट करके। तो देख सकते हैं ये पंप का दो बोल्ट जो हमने बताया था, दो नट, वो अंदर साइड है, वो थोड़ी सी दिक्कत से टाइट होती है, उसके लिए यूनिवर्सल जॉइंट लगता है जो कि टाइट करने के लिए। तो दोस्तों ये सारा कुछ करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, ऊपर साइड से नोजल पाइप को खोल कर रखना है और नीचे साइड से पंप के पास से नोजल पाइप को अच्छे से टाइट कर लेना है और सारा कुछ कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमें इंजन को थोड़ा-थोड़ा क्रैंकिंग करना है ताकि जो नोजल पाइप का एयर है वो निकल जाए। तो देख सकते हैं सारे नोजल में डीजल आ चुका है। अब इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, चलिए हमें इस नोजल पाइप को अच्छे से टाइट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों हम आपको इस इंजन को स्टार्ट करके दिखाते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं हमने सारे नोजल पाइप को टाइट कर दिया है। अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखा दोस्तों कितना आसानी से स्टार्ट हो गया और देख सकते हैं ये दोनों रॉकर पे ऑयल भी आ गया है और इंजन बहुत सुपर है दोस्तों, कोई बैक कंप्रेसर भी नहीं है। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।